मासकार मैं हूँ सुशील पाठक दोस्तो इस सीरीज में अपने बिजनेस के इस सीरीज में आप मैं आपको एक नए बिजनेस से इंटरड्यूस कराने जा रहा हूँ ये ऐसा भी कह सकते हैं कि नए जमाने का एक नए बिजनेस है जी हाँ दोस्तो, खुबसूरती सबको पसंद है, चाहे घर हो या ओफिस हो, सबको खुबसूरत दिखना चाहिए, मतलब खुबसूरती के लिए लोग कुछ भी करने के लिए बेताब होते हैं, तो आज के इस जमाने में घर हो या ओफिस सबको खुबसूरत दिखाना हो, तो म उस business के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ जी हाँ, आज मैं हूँ Ultra Walls Wallpaper Manufacturing Company में जी हाँ, ये एक बहुत ही बड़ा brand है चाहें इंडिया के बात करें या बाहर देश में बाहर देश में भी इंडिया से अगर Wallpaper जाता है तो Ultra Walls बाहर भी export करते हैं तो दोस्तों आपको काफी मज़ा आने वाला है ये बहुत ही आकरशक और बहुत ही interesting business है क्योंकि घर के खुबसूरती हो या office के खुबसूरती हो सब के दिमाग में ये होता है कि अपना एक छोटा सा घर हो और बहुत ही खुबसूरत हो तो घर को खुबसूरत बनाने के लिए आप इस wallpaper का यूज़ करते हैं Ultra Wallpaper बहुत ही किफायती दरों में और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के wallpaper आपको प्रोवाइड करते हैं आज के डेट में इंडिया में ये एक जाना माना ब्रांड है दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि ये एक नया business है इंडिया में है तो बहुत दिनों से सर के company की बात करें तो ये 42 साल से लगभग इंडिया में ही 42 साल से इस field में काम कर रही है लेकिन awareness लोगों को अब हुई है लोग जागरुक हुए है घरों को सुन्दर कैसे बनाना है और wallpaper का कैसे use करना है तोस्तों यहां से हमारे साथ Ultra Walls Company के Ultra Walls Wallpaper Company के honor Mr. Manoj Jain जी है सर बहुत-बहुत स्वागत है हमारे channel पे आपका सर हमारे viewers जो की interested होते हैं इनको अलग-अलग तरह के business models जानने होते हैं और करना भी होता है तो इनको आप सर यह बताएं कि यह जो आज के generations का नया business है यह सर्थ कैसा रहेगा लोगों के लिए देखे हर कोई व्यक्ति अपने घर को अपने office को रे student को hotel को एक सुन्दा रूप देना चाता है पहले जमाने में लोग दिवारों को रंग किया करते थे अलग-अलग तरह के ब्रेशों को इस्तवाल किया करते थे अलग-अलग look देने के लिए जो है मगर अभी वाल पेपर का चलन बहुत दिनों से बहुत जादा प्रचलित हो गया है जितने भी बड़े डिजाइनर है और आर्कीट है वह भी कहते हैं एक दिवार को अगर आपको खुबसूरत बनाना है हाइलाइट करना है तो एक अच्छा सुनदर 3D डिजाइन ब्रिक का कि अच्छी वाठी बदलने के लिए खाली सोचने का समय चाहिए आपको और कुछी मिंटों में कुछी घंटों के अंदर आप अपने घर को अपने ड्राइंग रूम को बेड्रूम को किड्स रूम को लाइबरेरी को रेस्टुडेंट को फोटल को आफिस को एक नया रूप कुछी घंटों के अंदर दे सकते हैं लेकि इस बिजनेस को अगर कोई करना चाहता है या रीटेल करके ही तो उसको मतलब प्रॉफिट किस तरह की होने वाली है इस विपार को शुरू करने के लिए कि बहुत जादा कोई इन्वेस्मेंट की जरूत नहीं है आपको कोई आफ आट से सतर पेजेज और 20-25 डिजाइन होते हैं जिसमें से कस्टमर पसंद करता है लेके इस तरह की हमारे बस एकड़ों किताबे हैं उन किताबों में से कुछ किताबे आपको लेनी होंगी जिसकी बहुती नॉमिनल चार्ज सबसीडाइज रेट के उपर रखे होते हैं किता आपको खरीदनी होगी वह आप अपने वेपार का पॉब्लिसिटी हर एक को कुछ भी करना है तो पॉब्लिसिटी तो करनी पड़ती है आपको अपने एरिये में स्टीकर्स लगाने होंगे डालने होंगे कि आप वाल पेपर का वेपार कर रहे हैं और आप घर पे आके वाल मतलब लेने हैं जिसमें आप अपने मतलब पार्टी को दिखाएंगे पार्टी जो डिजाइन पसंद करेगा वही डिजाइन आपको आके हमसे या हमारे डिसीवोटर से खरीदना होगा और लगाने की अगर कोई आपके आरेजमेंट नहीं है तो हमारे डिसीवोटर को आप बोलेंगे वह आपको कारीगर प्रोवाइड करा देगा और आप वो काम कर सकते हैं तो दोस्तों रीटेलिंग का बिजनस काफी अच्छा हो सकता है बिलाव तैनी इंवेस्मेंट यानि कि सिर्फ एक कैटलोग आपने लिया और यहां पर अपना सेंपल पसंद कराके आप आपको अगर पेस्टिंग का नॉलेज नहीं है तो वह भी टेकनिसियन सर अपने डिस्टिब्योटर के आपके अरिया में प्रोवाइड करा देंगे ठीक है तो दोस्तों यह ब्योसाय काफी अच्छा होने वाला है मैं आपको कुछ यहां पर जैसे की पूरी की पूरी दिव अलग अलग तरह के डिजाइन से भरी पड़ी है लेकिन फिर भी मैं यहां का एक छोटा सा टूर आपको कराऊंगा बहुत ही मज़ा आने वाला है काफी इंट्रेस्टिंग बिजनस होने वाला है अगर कोई भी जैंकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने सर का वेबसाइट दिया हुआ है www.ultrawalls.com वहां पर जाके आप सारी जानकारी ले सकते हैं सर हमार दशकों कुछ और बात बताना चाहेंगे कुछ जानकारी देना चाहेंगे देखिए वाल पेपर पर पसंद करते समय दो तिन चीजों का ध्यान हमेशा रखना चाहिए वाल पेपर सजावट की चीजज़ है कोई चीज़ कवर करने की चीज़ नहीं है जिससे में भी बाल पेपर आप लगा रहे हों दिवार के ओपर मौशर नहीं होना चाहिए मौशर है तो उसको रिपेर कराईए उसके ऐसके पर कुटी कीज़िया और वाल पेपर को लगाईए लेके और चार-पांच-छे साल आप समझिए वाल पेपर में कभी भी कोई खराबी नहीं होने वारी चार-पांच-छे साल भी लाइफ मैंने आपको बता ही हम्मुन हमारे देश के अंदर जो तीन-चार-पांच साल में लोग अपने इंटीरियर को घरके ऑफिस के इंटीर को बदल देत से उसकी कलर की मैंचिंग होनी चाहिए ऐसा निकल नहीं होने चाहिए कि दिवार आपकी साइड की नीली हो और आपने जो हाई-लैटर वाल बनानी है उसको पीली रंकी बना दिया या हरे रंकी बना दिया आप जहां तक सोच सकते हैं उससे कहीं गुना आगे तक के effects के design wallpaper के अंदर easily available होते हैं तो दोस्तों मैं आपको थोड़े से sample यहां पर दिखाता हूँ दोस्त जैसा कि आप यह sample भी देख पा रहा है काफी खूबसूरत इसमें full पत्यों की design है यह भी एक wallpaper है जो दिवार पर लग जाता है इसके साथ ही यह slider पर आप भेर सारे design देख रहे हैं यह सारे के सारे design आप use कर सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छा touch के साथ में अगर आप touch भी करेंगे तो आपको ऐसा fill नहीं होता है कि यह wallpaper है बहुत ही इसमें अच्छा touch है यह एकदम पूरी तरह paint ही दिखता है और काफी खूबसूरत आपका wall दिखने लगता है अगर इस paint की बात करें यानि कि इस wallpaper की बात करें तो इस पे भी इसकी printing काफी अच्छी है और आप इसमें touch करके भी feel कर सकते हैं तो काफी खूबसूरत दिखने वाला है आपका घर हो या office हो, kitchen हो, restaurant हो, hall हो, mall हो कहीं पे भी आप इसका use कर सकते हैं और काफी long lasting होती है काफी अच्छे समय तक यह टिका रहता है यानि कि एक बार आप लगाने के बाद में इसको 6 साल, 7 साल, 8 साल तक use कर सकते हैं और सबसे बढ़ियां बात कि यह washable होता है यानि कि अगर आप sponge में detergent वेकर यूज़ करके इसको wash भी कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको जैसे दीख रहा है, काफी डिजाइने है सारे डिजाइन कवर कर पाना मुश्किल है आप सर के website www.ultrawalls.com पे विजिट करके आप वहाँ से design भी देख सकते हैं और अगर आपके मन में कोई query है तो वहाँ से पता कर सकते हैं आप retailer क्या, distributor का भी business कर सकते हैं दोस्तों कैसा रहा concept उम्मिद करता हूँ कि ये concept आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा हो भी क्यों ना, क्यूंकि आज के जवाने में खूबसूरती हर कोई पसंद करता है तो आप बहुत ही कम investment में इस business को शुरू कर सकते हैं मिलते किसी नए business model और नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त जय हिंद बंदे मातरम